तो आज के इस lecture को स्टार्ट करने से पहली बता जिता हूँ जिसको कोड चैंगे डिसक्रिप्सन में कोड है जाकर के ले सकते हो जा सकते हो बत जिसको कोड understand करना है जिसको फिलो understand करना है वो इस lecture को understand कर सकता यह काफी जाधा important lecture होने वाला है अगर आप इस्ट्राइप payment APIs create करना चाहरे हूँ तो ठीक है अब दिखिए यहां पर मैं पहले तो यह बता जता हूँ कि इस्टाइप payment APIs हम कभ यूज करते हैं लाइक मान के चलिए आप node.js में API development कर रहे हो और आपके front end वालों को API चाहिए इस्टाइप payment के लिए लाइक वह सबसे पहले customer करते हैं फिर add to means add card करते हैं और वह अपना चार्ज करने के लिए रिक्वेस्ट करते हैं ठीक है बैक एंड पर तब यह हमारी जो API हैं वह काफी यूजफुल होती है तो एक एक करके मैं बता हूँगा कि कैसे हमें यह API को फ्लू को understand करना है कैसे आपकी वर्किंग में आएंगी सबसे पहले कौन सी API हिट करने है नेक्स्ट नेक्स्ट आपको क्या करना है ठीक है चलिए without wasting time में स्टार्ट कर लेता हूं स्ट्राइप के बारे में तो सबसे पहले तो मैं स्ट्राइप के पास आजाता हूं जो मेरा स्ट्राइप है यहां पर देखो कि जब हम API पर वर्क करेंगे ना तो एक तो होता है payment section ठीक है तो यहां पर जो आपका payment section है यहां पर विज़के लिए पीमेंट्स तो आती हैं बट यहां पर आपकी पेमेंट्स आपकी कंफर्म होने के वाद आएगे जब चार्ज आपकर चला करके चलेंगे सबसे पहले तो मैं बता आता हूं कि package.json में means कि आपने stripe का इंस्टॉल कर रहा हूं नहीं किया इंस्टॉल तो आपको प्रावलम हो सकते हैं इसलिए आपने सबसे पहले यह काम किया हूं ठीक है ठीक है तो ऐसा ही मैंने सेम इस.env के अंदर किया है बट मैं उपन करके नहीं दिखा रहा हूं क्योंकि महां पर मेरी कीज डाली हुए ठीक है यहां पर जो आपको बर्क करना है नेक्स्ट लाइक मैं अपने app.js के अंदर आ जाता हूं सबसे पहले मैं यहीं से चला करके दिख है यहांता है заal 400 अबाद में क्रेट होगा जो ही हमारी पेमेंट होगी सबसे पहले कल में उत्ति क्रेट सक्रएज को तब तक आप आगे चल करके फिलो को identify नहीं कर पाऊगे सबसे पहले आपको कस्टुमर को create करना होता है एंद आपको add card करना होता है जब आप जा करके कहीं charge create कर पाऊगे ठीक है means amount का charge create कर पाऊगे लाइक मैं यहां पर दिखा भी देता हूं मैंने यहां पर फिलो बना रखा है कि सबसे पहले आपके create कस्टुमर वाली पर ही हिट होगी means जो भी आपका front and side से यह कुछ इस तरीकी से करेंगे जिसमें name आ रहा हुआ email आ रहा हुआ जैसी आप यहां से लाइक मैं यहां पर एक यहां पर लाइक मैं अजय नाम का एक user है और यहां पर उसकी mail है gmail.com जैसे मैं यहां से सेंड करता हूं तो यह क्या करेगा मेरे को एक कस्टुमर आइडी जनरेट करके देगा कि यह कस्टुमर आइडी है आप इसका यूज करो और यहां पर इसके लिए आप एड कार्ड करो फिर चार्ज क्रेट कर सकते हूं ठीक है यहां पर देख पार हो कि मेरी स्ट्राइब की तरफ से रेस्पॉंस आया अगर मैं इसका थोड़ा फिलो बताऊं तो यह हमारा क्रेट कस्टुमर वाला का मैं साथ की साथ फिलो भी बताता जाओंगा यहां पर आओगे तो यहां पर देखो मैंने एन्वी के अंदर से मैंने अपनी स्ट्राइब सी कर पाएंगे अड्कार्ड कर पाएंगे एंड्च रट कर पाएंगे तो यह मेरे मेरा कहल हुझ रॉड़ा था क्रेट कर दूम मुर्त कर चीम्पल सिंपल सिम्पल डॉटब डौट कस्टुमर डौट कर दिया और प्रेश ख्यूंप और अब इस यहां पर पेस्टोमर क्रेट हो जाएगा तो जो भी नेम से यहां पर एक आजय नाम का जो है यहां पर देख पार हूं ना आपको आजय नाम का एक नेम और एमेल आ रहा है ठीक है तो इनके basis पर हमारा ह्मार च। करेंड हो चुगा है देखिए यहां पर customer id वह pass करिए जो कि अभी आपने create गिये last API से like जैसे कि हमने create customer से यह वाली API हिट गी तो हमें customer id मिल चुके यह वाली इसका हमें use करना होता है add card के अंदर ठीक है तो मैं यहां पर क्या करूँगा अपना customer id यहां पर मैं pass कर दूँगा और यहां पर क्या and card का cbc और मैं अभी पहले इसका flow दिखा जिता हूं रहन हम इसको हिट करेंगे तो यहां पर आओगे ना जब इससे ही आपकी call होती है add new card वाला method आपका call होता ही रहा ठीक है जिसमें हमने से हमने क्या निकाला customer id card name expiry name month names number cbc ठीक है request.body में से निकाल लिए अब यहां पर क्या गर रहे हैं कार्ड हम create करने जारे हैं जिसमें name हमने पास कर दिया नंबर पास कर दिया एक्सपारी experiment and cbc हमने पास कर दिया यह ध्यान रखेगा यह से मैजटी आपके होने चाहिए ठीक है तो card token जब आपका create हुआ तो हमने क्या किया stripe.customer create source किया ठीक है इसमें हमने customer ID पास कर दी जो भी हमारी customer ID आई थी request से जो कि यह वाली थी ठीक है यह वाली हमने customer ID पास कि कि इस customer का यह card token का ID निकालो और इसका एक source create कर दो ठीक है अब जैसी मैं यहां से इसको create कर दो जैसे like मैं यहां से send कर दा हूँ आपको जो है card 120 अज़र आएगा ठीक है तो यहां पर तो अभी हमने add card किया तो card add हो जाना चाहिए उस customer के लिए ठीक है तो यहां पर देशकते हो 4242 वाला जो card है अजय के लिए वो add हो चुका है अलांकि payments नहीं होई होगी अभी क्योंकि अभी हमने उस पर चार्ज नहीं किया ठीक है तो चार्ज जैसे ही वो create करेगा तो यहां पर जो है payment आ जाएगी बट अभी payment नहीं आई होगी क्योंकि अभी हमने ओल्ड है यहां पर देखें तो आरव का चलना था अभी हमारा अजय का आएगा ठीक है तो देखें यहां पर मैंने क्या गिया सबसे पहले card कर दिया card हमारा चला गया अब जो हमारा next आता है next API कॉल होने के लिए जो कि यह विसके लिए चार्ज क्रिएट करने के लिए ठीक ह यहां पर जा रहा है और कि समांट के साथ जा रहा है ठीक है तो यहां पर मैं थोड़ा API के बारे में भी बता रहता हूं जो भी मेरी API चल रही है यहां पर आप भी आप देखोगे create charges ठीक है create charges नाम का हमारा यहां पर जो है method call हो रहा है like मैं यहां पर आता हूं अभी यहां वेमेल दिखेंगा इट करां हुए है और स्ष्ट करें किया हो सब्सक्राइब ही प्रभाइट जाल देनी है और सेम आपको यहां पर कस्टूमण डालने कस्टूमर आईडी आपको पता है कि यहां से हमने अजैकर कई यहां यहां से उठा लेते हैं और यह कंडूमर इसकी ही हो गई धीर हमारा जाएगा और यहां पर हम क्या करें अमांट को करो करें च Suppose we ass Sharonu Raz Room करें तो पैसे में जाएगा ऐंड उसकी बात करों USB की संच में जाएगा थिकए यहां पर कर kimse कि का काड़ रएडी के बीजुकिज पर और कास्टूमर आईडी की विजेज पर यह शर्ज करना चाहिए से Earn करता हूं तो यहां पर देखो कि मैं आपके चाहरा चॉपर सब्सक्राइक हो लिआ जो भी हमारी payment create हुई है like यहां पर देखते हो 3000 का आइग नार payment हो चुका है आज है at gmail.com से ठीक है तो आही हो आपको understand हुआ होगा की code कैसे working कर रहा है यह काफी useful है एपेस और save करके रखेगा जिंदिकी में काम आ सकती है इसलिए मैं वह हो लाओ ठीक है मेरे भी काम आ रही है अभी तक तो मिलते हम नेक लक्षर में जिसमें हम और भी कुछ पेमेंट्स देखने वाले हैं तो थैंक यू